सद्गुरु ओशो से ताउप निशर के डिस्कोर्स नंबर 92 में एक बड़ा ही महत्तपूर्ण प्रेश्न पूछा जाता है कि आपके कक्ष के चारों और हर समय इतने पहरेदार क्यों रहते हैं हमें आपसे मिलने के लिए इतनी अर्चनी क्यों जेलनी पड़ती हैं क्या आपको अपने शत्रों का भेह हैं लेकिन हम तो आपके प्रेमी हैं हम तो आपके भक्त हैं तो सद्गुरु ओशो इसका बड़ा ही गहरा उत्तर देते हैं सद्गुरु ओशो कहते हैं कि बहुत समय मैं अपने शरीर के बाहर होता हूँ क्योंकि मैंने हजारों लोगों को दिक्षा दिये हैं, मुझे उन पर कारे करना होता है, उन्हें अनेकों प्रकार से सहायता पहुंचानी होती है तो उस समय यदि कोई मेरे कक्ष में प्रवेश कर जाए और मेरे शरीर को स्पर्श कर ले तो फिर मेरा वापिस शरीर में लोट पाना बहुत ही कठिन है इसलिए कक्ष के चारों और इतने पहरेदार खड़े किये गए हैं यह शत्रों से बचने के लिए नहीं बलकि भक्तों से बचने के लिए खड़े किये गए हैं और मेरा तो कोई शत्रू है ही नहीं इसलिए मुझे किसी का कोई भै भी नहीं है यदि मुझे किसी का भै होता तो जब मैं भारत में ब्रह्मन करता रहा 20 वर्षों तक तो समय अपने साथ अंगरक्षक रखता लेकिन मैं अकेला ही भ्रह्मन करता रहा हूँ लेकिन अब मैं आश्रम में कुछ गहरे आयामों में कारे कर रहा हूँ इसलिए आप इस वेवस्था को रिद्य पुर्वक और प्रेम पुर्वक सविकार करें